अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट predictions करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं, पता नहीं आप कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, ये पॉसिबल है या नहीं है, या फिर इसके अलावा भी बहुत सारे सवाल आपके मन में आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, don't worry because I have a free training program for you, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फटाफट लिंक पे क्लिक करें और जानें कैसे आप भी अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट predictions कर सकते हैं। इसी के साथ साथ 2024 के next 4 months, that is May, June, July, August को देखेंगे। तो इन 4 मंथ्स के लिए सबसे पहले कार्ड्स आप लोगों के लिए हैं knight of pentacles, reverse and celebration. और ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। जहां नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड पॉज लेने की बात करता है, बहुत ही एक पैसिव एनर्जीज में रहने की बात करता है, बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होके चीज़ों को डील करने की बात करता है। वहीं सेलिब्रेशन का कार्ड सोशलाइज करने की बात करता है, फन, मज़ा, मस्ती करने की बात करता है, कहीं you know अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वंस के साथ या फिर कोलीग्स, कोवर्कर्स के साथ भी कनेक्ट करने की बात करता है। तो देखिए इन्हीं दोनों चीज़ों के अराउंड इन 4 मंथ्स की स्टार्टिंग या फिर 4 मंथ्स में चीज़ें रिवॉल्व करती हुई दिख रही हैं। नाइट ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड को देखें तो कहीं हो सकता है इन 4 मंथ्स के स्टार्टिंग में आपने एक पॉज लिया हुआ है जहां पे आप बहुत ज़्यादा ही सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, यानी कि किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके का चांस नहीं लेना चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जब तक अगेन 100% श्योर नहीं होगा ना, मैंने आगे नहीं बढ़ना है। और डीपर लेवल के लिए इसका कनेक्शन डायरेक्टली इनडायरेक्टली सेलिब्रेशन से भी रह सकता है। कोई सेलिब्रेशन हो रही है या फिर कोई सेलिब्रेशन आप प्लान कर रहे हैं, उसको लेकर बहुत सेफ सिक्योर होना चाह रहे हैं, या फिर जो भी आपके लव्ड वंस हैं, कोलीग्स हैं, कोवर्कर्स हैं, उनसे कनेक्ट करने से रिलेटेड आपका एक ऐसा एटीट्यूड रहता हुआ दिख रहा है। कभी-कभी होता है ना जब हम हर्ट हो जाते हैं और पीछे हमने देखा भी आप रिलेशनशिप्स को लेकर, लोगों को लेकर काफ़ी इमोशनल हुए हैं और आपने काफ़ी कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स करे हैं, तो हो सकता है कुछ वर्गोज़ के लिए उसी चीज़ की एक कंटिन्यूएशन इन 4 मंथ्स की स्टार्टिंग में रह रही है, जहाँ पे आप बहुत सेफ सिक्योर होकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन हो रही है या फिर कोई रीयूनियन, गेट टुगेदर हो रहा है, या फिर आप प्लान कर रहे हैं, या you know आप पॉज ले रहे हैं क्योंकि आप लोगों से कनेक्ट करना चाहते हैं। अब देखिए दो चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए इन्हीं चीज़ों से आप पॉज ले रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप बाकी चीज़ों से पॉज ले रहे हैं ताकि आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस या फिर जो भी लोग आपके वर्क प्लेस में हैं, आपके पर्सनल फ्रंट में हैं, आप उनसे कनेक्ट करें, आप ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन या तो इन 4 मंथ्स में या इन 4 मंथ्स की स्टार्टिंग में हो रहा है या फिर आप प्लान करना चाह रहे हैं।
And mid of these four months के लिए अबंडेंस का कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है। अबंडेंस का मतलब होता है जितना हमने एक्सपेक्ट किया उससे ज़्यादा हमें मिल रहा है। और यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो कुछ के लिए कोई मेल फिगर भी हो सकते हैं जिनकी तरफ से मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड एक कंफर्ट है, एक सपोर्ट है, एक कोऑपरेशन है। और कुछ के लिए वर्गोज आप ही हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा एक मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं या फिर कंफर्ट रह रहा है, खर्चा कर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, जो भी मटेरियलिस्टिक कंफर्ट्स हैं उनको इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप रिलेशनशिप से थोड़ा सा खुद को डिस्टेंस कर रहे हैं या फिर किसी रिलेशनशिप में एक डिस्टेंस आ रहा है। अब देखिए ये रिलेशनशिप सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए ओवरऑल ही you know आप रिलेशनशिप्स को थोड़ा सा अवॉइड करना चाह रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि बस बहुत हो गई रिश्तेदारी, बहुत हो गया लोगों से कनेक्ट करना, आप थक गए हैं, अपना थोड़ा सा हम खुद के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं या फिर जो भी और कंफर्ट हैं इनके अलावा उनको एंजॉय करना चाहते हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करना चाहते हैं, इमोशनल नहीं होना चाहते हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। और कुछ के लिए फिर से मैं कहूँगी लिटरली हो सकता है कि किसी लव्ड वन से आप अपनी तरफ से डिस्टेंस कर रहे हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से एक डिस्टेंस, एक दूरी आ रही है। और देखिए बियॉन्ड द पॉइंट ये दूरी, ये डिस्टेंस आपको उतना इफेक्ट नहीं करता हुआ दिख रहा है, क्योंकि डीपर लेवल के लिए अबंडेंस का कार्ड कहीं you know materialistic tangible चीज़ों को एंजॉय करने की बात करता है, भोगने की बात करता है। ये भी हो सकता है वर्गोस कि आप ना अपने कंफर्ट पे ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं, उसको ज़्यादा अहमियत देना चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि बस भाई बहुत हो गया रिलेशनशिप्स के चक्कर में परेशान होना, और हमने देखा भी पीछे आपने कॉम्प्रोमाइजेज एडजस्टमेंट्स करे हैं, तो इन फोर मंथ्स के मिड में या फिर इन फोर मंथ्स में आपको ऐसे लग सकता है कि भाई अब ना थोड़ा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके चीज़ों को डील करना है। और जो भी कंफर्ट्स हैं आपकी लाइफ में, देखिए सबके लिए डिफरेंट कंफर्ट्स होंगे, डिफरेंट चीज़ें होंगी जो आपको एक सुकून या हैप्पीनेस देती हैं, उनको एंजॉय करना है। तो फिर से किसी चीज़ को एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं और ओवरऑल रिलेशनशिप से या किसी खास रिलेशनशिप से एक दूरी आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं। एंड कहीं end of these four months के लिए four of pentacles reverse and courage के कार्ड्स कहते हैं किसी भी चीज़ को अगर आपने बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे तो उसको लेट गो करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये भी सब वर्गोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए अगेन कोई रिलेशनशिप, कोई कनेक्शन हो सकता है जिसको थोड़ा सा आप लेट गो कर रहे हैं। अब लेट गो का मतलब ये नहीं है कि आप एंड कर रहे हैं, रिलेशनशिप ख़त्म हो रहा है। अगर बहुत एक अटैचमेंट आप महसूस कर रहे थे, बहुत ज़्यादा ही पॉजेसिव ऑब्सेसिव हो रहे थे, तो वो चीज़ कम होती हुई दिख रही है। इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कि रिलेशनशिप आप लेट गो कर रहे हैं, बट ओवरऑल के लिए थोड़े से ना आप कंफर्टेबल ईजी होते हुए दिख रहे हैं। एक फिर से मैं कहूँगी अटैचमेंट अपनी कम करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। हालांकि देखिए इतना आसान नहीं है, बहुत हिम्मत, बहुत करेज की ज़रूरत है। करेज के कार्ड में आप देख पा रहे हैं पत्थर में से फूल निकल रहा है, तो कहीं पत्थर में से फूल निकालने वाली बात हो रही है। अगेन आपके लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है डिटैच होना, थोड़ा you know चीज़ों को इजी लेना। वैसे भी वर्गोज़ आप लोग परफेक्शनिस्ट होते हैं, तो हर चीज़ में एक बहुत आपका एटीट्यूड होता है कि सब कुछ अच्छे से करना है। तो हो सकता है सिंपली कुछ वर्गोज़ इसी अपने एटीट्यूड बिहेवियर को थोड़ा सा you know relax कर रहे हैं, फ्लेक्सिबल हो रहे हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सेविंग आपने करी, कोई इन्वेस्टमेंट आपने करी और कहीं उसको आप खर्च कर रहे हैं, उसको आप यूटिलाइज़ कर रहे हैं। और इस टाइम पीरियड में कुछ वर्गोज़ या फिर काफ़ी सारे वर्गोज़ का खर्चा भी हो सकता है और स्पेशली जो सेविंग्स आपने करी हैं वो कहीं आप खर्च करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे अगेन करेज का कार्ड कहता है कि कुछ you know मुश्किलात हो रही है इसको करने में। अगेन इतना इजी नहीं रह रहा है, बहुत हिम्मत, करेज, will power, determination की ज़रूरत है जो कि आप रखते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ओवरऑल के लिए इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग में छोटे मोटे चैलेंजेस भी अगेन सिक्योरिटी, स्टेबिलिटी से रिलेटेड रहते हुए दिख रहे हैं या फिर हो सकते हैं। और हमने इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग में देखा ही था वर्गोज़ कि आप बहुत सेफ होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए इन फोर मंथ्स के एंड में हो सकता है कि इतना सेफ चलने के बावजूद भी आपको पैसे को लेट गो करना पड़ रहा है। देखिए पैसा भी कुछ के लिए हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड एक फ्लेक्सिबल एनर्जीज की बात करता है, किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा you know easy होने की बात करता है या फिर लेट गो करने की बात करता है। तो तीन एनर्जीज ये कार्ड बताता है और सबके लिए different situations, different circumstances, different life के एरिया से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट रह सकता है। अगेन कुछ के लिए लेटिंग गो वाली एनर्जीज, कुछ के लिए ईजी वाली एनर्जीज, कुछ के लिए डिटैचमेंट वाली एनर्जीज, कुछ के लिए आ, खर्चा करने वाली एनर्जीज रह सकती हैं। एंड अगेन थोड़े से चैलेंजेस या तो रह रहे हैं या फिर you know will power determination आप बहुत ज़्यादा रख रहे हैं या रखने की ज़रूरत है। तो ओवरऑल के लिए देखें अगेन ये फोर मंथ्स बहुत ग्रेट नहीं जा रहे हैं, लेकिन कुछ भी ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है। जो भी छोटे मोटे अप्स एंड डाउन्स हैं वो मैंने आपसे शेयर करे।
And life is all about ups and downs. कभी ऐसा हो ही नहीं सकता है कि हम घर से बाहर निकले, हमें रेड लाइट ना मिले, ट्रैफिक जाम ना मिले, खड्डे ना मिले। ये तो पार्ट एंड पार्सल है लाइफ का और वही कहीं you know मैंने आपको कार्ड्स के थ्रू बताया भी। और यस, अब देखते हैं कि आपके लिए इन फोर मंथ्स के लिए क्या गाइडेंस है। तो वर्गोज आप लोगों के लिए मई, जून, जुलाई, अगस्त के लिए क्या गाइडेंस है? What is the guidance for Virgos May, June, July, August 2024 के लिए? इन फोर मंथ्स के लिए आपके लिए क्या गाइडेंस है, क्या आप कर सकते हैं जिससे इन फोर मंथ्स को बेहतर बनाएं और चीज़ें आपके लिए आसान रहें। तो मई, जून, जुलाई, अगस्त 2024 के लिए आप लोगों के लिए गाइडेंस यहाँ पर है। इम्पेस का card, reflect and redirect your energies. तो देखिए कहीं ये कार्ड भी कहता है पॉज लें और अच्छे से चीज़ों को समझें और रीडायरेक्ट करें अपनी एनर्जीज, यानी कि जो आप कर रहे हैं हो सकता है वो आपको आपकी मंजिल, आपके मकसद तक नहीं लेकर जा रहा है। रीडायरेक्ट योर एनर्जीज, तो you know एक डिफरेंट डायरेक्शन अगर लेने की ज़रूरत हो तो आप लें, हिचकिचाएं ना, आप हेजिटेट ना करें। और हमने देखा कि इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग में तो आपने पॉज लिया हुआ है, आप चीज़ों को समझना चाह रहे हैं और यहाँ पे रिफ्लेक्ट का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करता है। बट अगर आपको डायरेक्शन दूसरी अगेन मैं कहूँगी लेने की ज़रूरत है, आप रिलेक्टेंट हो रहे हैं, हेजिटेट कर रहे हैं, तो वो ना करें। और देखिए अगर हम देखें फोर ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड में तो कहीं ये कार्ड भी रीडायरेक्ट करने की बात करता है, चीज़ों को थोड़ा सा you know एक लेट गो करने की बात करता है। तो आई थिंक जो आपके लिए गाइडेंस है वैसा ही आप करते हुए भी दिख रहे हैं। और कहीं पे भी डाउट आए, पता नहीं ये ठीक कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, तो आपको गाइडेंस का कार्ड कंफर्म कर रहा है कि यस ऐसा करें, यही ठीक भी रहेगा इन फोर मंथ्स के लिए। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए 2024 के next four months, that is May, June, July, August की रीडिंग। और नेक्स्ट वीडियो में हम लास्ट फोर मंथ्स को देखेंगे, that is September, October, November, December.